साहजनमा थानाच्षेत के कसरवल में सोमवार सुबा बालू लदा ट्रक अचानक पलड गया इसमें दो मजदूरों की मौत हो गई जबकि साथ अन घायल हो गए ये सभी मजदूर लागडाउन के में हैदराबास से महाराजगंज पैदल ही आ रहे थे कानपूर से इस ट्रक मे सवार हो गए थे मुख्यमंतरी योगिया दितनाथ ने दुरगटना पर दुख जताते हुए मिर्तकों के आश्रितों को दो-दो लाग और घायलों को 50-50,000 रुपे आर्थिक सहायता का इलान किया है और उन्होंने मजदूरों के शोग संतित परिवारों के प्रति अपनी सम मेदना व्यक्त करते हुए घायलों के समुचित इलाज का निर्देश भी दिया वही घायलों से मिलने दिलादिकारी के विजन पांडेन दिला अस्पताल पहुंचे लेकिन वहां इमर्जनसी में तैनाद चिकस्षकों द्वारा जानकारी दी गई कि मरीदों को मेडिकल काले कालेज रेफर कर दिया गया है इस दोरान दिलादिकारी ने एमर्जनसी पर व्याप्त अनियमित्ता पर संबंदित अधिकारियों के प्रति काफी नाराजगी व्यक्त की आपको बताते हैं दुरगटना के बाद जुटे आसपास के गरामेडों ने घायल मजदूरों को किसी तरह अस्पताल पहुँचाया समुदाइक स्वासकें सहयनवा के डाक्टरों ने हालत गंबीर होने के चलते घायल मजदूरों को दिला अस्पताल रेफर कर दिया वही घायलों की इस्तिती नादूप देखते हुए मेडिकल कालेज रेफर कर दिया गया आपको बता दें ट्रक हमीरपूर से मोरंग बालू लाद कर गोरगपूर की तरफ जा रहा था कानपूर में इस ट्रक पर हैदराबास से महाराजगंज जा रहे कुछ मजदूर सवार हो गए सुमवार सुबा ट्रक सहजनवाद छेट के कसरवल के पहुंचा ही था कि अचानक बेकाबू होकर पलट गया इसके नीचे दबकर महाराजगंज के रहने वाले मजदूर प्रशूराम गौड और राहुल की मौके पर ही मौत हो गई जबकि राजेश, संजय, पोला साहनी, रमेज, धीरज भारती, विद्यस सागर और मुना साहनी गंभी रूप से घायल हो गए ट्रक पलटने की आवाज और मजदूरों की चीख बुकार सुनकर आज पास के ग्रामीड दड़कर वहां पहुंचे ग्रामीडों ने तदकाल पुलिस को सूचना दी, बाद ने पुलिस और गाउंवालों ने मिलकर घायलों को सीच सी साहनवा पहुंचाया जहां से डाक्टरों ने उन्हें जिरास्पताल के लिए रिफर कर दिया इस समद में गुरकपुन ने उस से बात करते विए परमुत्य किसा अधिच्छक डाक्टर एसके शिर्वास्तों ने कहा जरी तो ने बात ने उस से निलम तो तो यहां जिर्वास्तों आदर के लिए तो दो ऊच्छा सबस्तिकर कि ब्रूदियर्य के लिए मैंगता अगण वगर्टिक्राइं लुक्त मालें गर्तिक्राइब तेजह कि दिख बंड है और निया ड़िए किसी को लगा तो हो जोगे को यह दूंदर नहीं जातू हैं अग्ता न करता दूद की जोगा है। अब्यां से उन्हाइं अबज़त बेत्स है, विए दोगा दूद में एक राएं छहाएँ कि फिर ऑग कर रहा एण जनदर्का कि यहां पकट के यह इनके 사ट ड्रखना कर हुआ थीए तरह को किया तो किश कमानु में इच आव रहां किया ज़ाना एदा वह सकत्त कबादे रहेगा, पारीज के वो लगए और आटीना cheे, वो हम सकत्त जाएगा भी व cess हमसे रहा है वड के व सकत्क का ज़ीजे जाएगा कि अधियम साहब जो को साहद मालूम होया ये कि साजनवा के पास को एक्सिडेंट हुआ है जिसमें कुछ जो है डेट बाड़ि यहां आई हुई है उसी के संबंद में पता करने को आए थे वो तो यहाँ पर आने के बाद ये मालूम हुआ कि वो लोग जो है जो अग्सिडेंट वाले थे वो लोग आए नहीं थे कोई यहां पर हमारे यहां कोई भरती हुए है वाटो वहीं पर देख करके फिर वहां से उन्होंने यह कहा कि मरीजों के बीच में सोसल डिस्टेंसिंग मैंटेन कराये जाए जिसे से कि भीड़ न लगने पाये और ज़्यादा से ज़्यादा दूरी बना करके रखी जाए जिसे से कि कोई संक्रमन फैलने न पाया यह इतिसा निर्देश उन्होंने जिया और कहा कि आप लोग OPD जो भी चल लए है उसमें हर में सोसल डिस्टेंसिंग मैंटेन रखा जाए